दोस्तों नमस्कार, I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं सबसे हॉट टॉपिक के बारे में, जो है आपका किया सोनेट। आज की डेट में किया सोनेट का फेसलिफ्ट लॉन्च हो चुका है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सोनेट का जो बेस वेरिएंट है उसके बदले अगर आप एक Second Base वेरिएंट के लिए जाते हैं, यानी कि आप HTE और HTK में कंफ्यूज हैं और यहाँ पर आपको जो एक शोरूम में डिफरेंस देखने को मिलता है वो अस्सी हजार रुपए का देखने को मिलता है, तो क्या आपको बेस वेरिएंट के साथ में जाना चाहिए या फिर आपको Second Base वेरिएंट यानी कि HTK के साथ में जाना चाहिए। इस तरीके के बहुत सारे COMPARISONS मैंने अपने चैनल पर किए हैं और उससे लोगों को बहुत ज्यादा हेल्प मिली है अपना पैसा बचाने के लिए। तो दोस्तों वीडियो मैं इस तरीके से शुरू करूंगा कि सबसे पहले आपको ये बताऊंगा कि इसके अंदर आपको बेसिक क्या चीजें देखने को मिल जाती है और उसके बाद में यहाँ पर जो वेरिएंट मैं कंपेयर कर रहा हूँ आपका, वो कर रहा हूँ मैं 1.2 लीटर वाला पेट्रोल इंजन, क्योंकि जो बेस वेरिएंट है वो सिर्फ आपके पेट्रोल में ही देखने को मिलता है और वो भी 1200 सीसी के इंजन के साथ में। तो जिन लोगों को एक रिलायबल, ट्रस्टवर्दी, एक साइलेंट इंजन लेना है और वो इन दोनों वेरिएंट में कंफ्यूज है, वो इस वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। और बेसिक चीजें बताने के बाद में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अगर Second Base वेरिएंट HTK में जाते हैं तो वहां पर आपको इन अस्सी हजार रुपए के एवज में क्या कुछ देखने को मिल जाता है और क्या आपके लिए वो वैल्यू फॉर मनी है भी कि नहीं। यानी कि आप ये बात तो ब्रोशर पढ़ के या फिर आप शोरूम विजिट करके भी जान सकते हैं कि आपको क्या डिफरेंसेस देखने को मिले हैं, लेकिन अपनी वीडियोज में मैं उसको वैल्यूएट करता हूं और आपको ये बताता हूं कि क्या जितना पैसा आप दे रहे हो उसके एवज में जो फीचर्स आपको मिल रहे हैं वो उसमें वैल्यू एड कर रहे हैं कि नहीं, कि आपके पैसे का कहीं कोई लॉस तो नहीं हो रहा है। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars every made cars पर, जहां पर आपको automotive related all sorts of content provide किया जाता है विद कंप्लीट ऑनेस्टी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक नहीं किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले इस गाड़ी के इंजन के बारे में। यहाँ पर आपको 1200 सीसी का four cylinder naturally aspirated engine देखने को मिलता है जो किया और हुंडई की बहुत सारी गाड़ियों में यूज होता है। इसमें आपको 82 बीएचपी की पावर पेट्रोल में और 115 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिल जाता है। उसके बाद में अगर बात करें इस गाड़ी की डायमेंशंस की, तो आप इस वक्त अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। यहाँ पर इस गाड़ी में आपको क्योंकि सब फोर मीटर है तो three double nine five millimetres की लेंथ, सत्रह सौ नब्बे मिलीमीटर्स की विड्थ, पंद्रह सौ सत्तर मिलीमीटर्स की हाइट जो कि HTK वेरिएंट में ज्यादा हो जाती है क्योंकि वहां पर रूफ रेल्स आती हैं, और पच्चीस सौ मिलीमीटर्स का व्हील बेस देखने को मिल जाता है। अगर यहाँ पर इसके बूट स्पेस और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर तीन सौ पिचासी लीटर्स का अच्छा खासा बूट स्पेस और 45 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर दोनों के टायर प्रोफाइल भी मैंने आपको दिखाए हैं। यहाँ पर टायर्स में दोनों के डिफरेंस है, एक में आपके 15 इंच के टायर आते हैं एक सौ पचानवे पैंसठ आर पंद्रह के और दूसरे में आपके दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह के आपको टायर्स देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों मैं आपसे एक एक करके बात कर लेता हूं कि अगर आप सोनेट का HTK वेरिएंट के लिए जाते हैं, यानी कि आप इसका एच टी वेरियंट की जगह एच टी के वेरियंट के लिए जाते हैं तो आपको यहाँ पर क्या क्या चीजें एक्स्ट्रा देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहली चीज दोस्तों, यहाँ पर आपको टायर 16 इंच के देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, और उसके अलावा वो आपके स्टाइल व्हील्स आ जाते हैं, जबकि सोनेट के बेस वेरिएंट में आपके जो टायर आते हैं वो 15 इंच के टायर हैं, पतले टायर हैं, और वहां पर व्हील कैप के साथ आपको देखने को मिलते हैं। दूसरी चीज दोस्तों, यहाँ पर आपको रूफ रेल्स देखने को मिल जाती हैं, जो कि आपकी डुअल कलर में आती हैं, जो कहीं ना कहीं एक स्पोर्टी एलिमेंट ऐड करती हैं आपकी गाड़ी में, और इससे आपकी गाड़ी की एरोडायनेमिक भी बेहतर हो जाती है। दोस्तों एच टी के वेरिएंट से आपका रियर कैमरा भी यहाँ पर ऐड हो जाता है। और मैं आपको बात यहाँ पर यह भी बताना चाहूंगा कि कंपनी की वेबसाइट पे भी जो आपका ब्रोशर है वो अभी आउटडेटेड है, वो अभी अपडेट नहीं हुआ है, जबकि वहां फेसलिफ्ट की फोटोज वगैरह लगी हैं, लेकिन सोनेट के एच टी के में आपका रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट डिफरेंस आपको देखने को मिलता है, कीलेस सेंट्रल लॉकिंग आ जाती है, जबकि आपके बेस वेरिएंट में सिंपल की आती है, जिससे की से आप सेंट्रल लॉकिंग कर सकते हो। यहाँ पर आपकी फ्लिप की देखने को मिलती है, जिसपे आपके ऑन ऑफ के स्विच देखने को मिल जाते हैं, और यहाँ पर वो आपकी कीलेस हो जाती है। नेक्स्ट फीचर जो मैं आपको बताऊं, जो गर्मियों में बहुत काम आने वाला है, वो है आपका सोनेट का विंडो कर्टेन जो आपको देखने को मिलता है, वो रियर वाली सीट्स पर आप उसको यूज कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि उसके ऊपर आप ऐसे एरियाज में ना उसको यूज करें जहां पर कि उसके ऊपर चालान है। कुछ ऐसे स्टेट्स हैं, कुछ ऐसे सिटीज हैं जहां पर उस पर हमें चालान देखने को मिलता है। नेक्स्ट दोस्तों, यहाँ पर हमें सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पर हमें वैनिटी मिरर भी देखने को मिल जाता है को ड्राइवर साइड पे। दोस्तों नेक्स्ट चीज जो बड़ी चीज है यहाँ पर, जो पहले नहीं देखने को मिलती थी, वो ये कि इसमें आपको 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है। तो ये कहीं ना कहीं एक बेहतर बात है, और ये कहीं ना कहीं इस गाड़ी को ज्यादा वैल्यू फॉर मनी बनाता है, जिसमें आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा भी देखने को मिल रहा है। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपकी जो ड्राइवर सीट है वो आपकी हाइट एडजस्टमेंट के साथ में आती है, और पावर विंडोज जहां बेस वेरिएंट में आपकी सिर्फ फ्रंट टू डोर्स की आती है, वहां यहाँ पर आपकी एच टी के वेरिएंट में फ्रंट और रियर दोनों दरवाजों में आपको पावर विंडोज देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों ये वो सारे डिफरेंसेस हैं जो कि आपको एच टी के वेरिएंट में देखने को मिलते हैं, अगर आप यहाँ पर अस्सी हजार रुपए ज्यादा देते हैं तो। अब बात कर लेते हैं वर्डिक्ट की कि क्या आपको एच टी के वेरिएंट में जाना चाहिए। तो हमारे इवेल्युएशन के हिसाब से आपको यहाँ पर काफी ज्यादा वैल्यू ऐड देखने को मिल रहा है। अगर आप एच टी वेरिएंट लेते भी हैं, उसके बाद में उसमें काम करवाते हैं, तो आपका लगभग चालीस से पचास हजार रुपए आराम से उसमें खर्च हो जाएगा, सिर्फ उसमें बेसिक चीजें, यानी कि अगर आप एक म्यूजिक सिस्टम लगवाते हैं, कैमरा लगवाते हैं, वहां पर आपको फिलिप की तो वैसे भी नहीं मिलेगी, आपको सेंट्रल लॉकिंग भी लगवानी होगी रिमोट वाली, तो यहाँ पर आपका खर्चा काफी हो जाएगा। बल्कि मेरे हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, आप बेशक एच टी के वेरिएंट के साथ में जा सकते हैं अस्सी हजार रुपए में। यहाँ पर आपके टायर्स भी अपग्रेड हो रहे हैं, वो ज्यादा सुंदर भी लगते हैं। और एक प्रॉब्लम और है एच टी ई वेरिएंट में, जो पंद्रह इंच के टायर है उनको आप रिप्लेस नहीं करवा पाएंगे, वहां पर आपको सारे टायर्स ही चेंज करने होंगे, यानी कि सिर्फ आप एलॉयज लेके अपना काम नहीं चला पाएंगे वहां पर। तो यहाँ पर डेफिनेटली आपका जो एच टी के वेरिएंट है वो pure value for money variant है, और मैं यही वेरिएंट जो है वो रिकमेंड करूंगा अगर किसी को 1.2 वाले इंजन के साथ में लेना है तो। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई डाउट है तो जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, और अगर आप कोई नई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हो और आप कंफ्यूज हैं तो आप हमारे कार कंसल्टेंसी नंबर पर हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। हम आपकी सारी डिटेल्स को गैदर करके आपसे कनेक्ट करेंगे और आपको जो आपके लिए बेस्ट पॉसिबल ऑप्शंस होंगे गाड़ियों के, वो आपको सजेस्ट करेंगे। Thank you so much for watching it. Please do subscribe this channel for such informative videos and press the bell notification icon. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।